Hello everyone, this is Rajkamal. आज का सेशन देखने वाले हैं electromagnet. लास्ट क्लास में हमने आपको जरूर बताया था about Types of magnet, magnet कितने प्रकार हैं, सारे प्रकृति के और जो हमारे परमानेंट बनाते हैं उसके चर्चा हो गई। इलेक्ट्रिकल सप्लाई देख के जो भी मैग्नेट बनाते हैं उसको electromagnet कहते हैं, यानी विद्युत चुंबक कहते हैं। अब आइए इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको आवाज़ प्रॉपर मिल रहा होगा, ठीक है। चलिए, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं विद्युत चुंबक के बा-, के बारे में। ये एक टेम्पररी चुंबक भी होता है, इसी को टेम्पररी कहते हैं। जब तक आप सप्लाई दोगे इलेक्ट्रिकल सप्लाई, तब तक ये चुंबक बना रहेगा, इलेक्ट्रिकल सप्लाई नहीं दोगे तो ये चुंबक नहीं बना रहेगा। सो इसी को दूसरा नाम हमने क्या बोला है, टेम्पररी चुंबक भी बोलते हैं। <clears throat> Magnet, okay, temporary magnet मतलब अस्थायी चुंबक। अब आप कहोगे कि ठीक है सर, यहाँ पे आपने एक कॉइल बना के उसमें सप्लाई दिए, तो बहुत बच्चे जो, अ, I T I वगैरह के होते हैं उनको कुछ चीज़ों का ये भी नहीं पता चलता कि कॉइल लपेट दे, कोई भी तार क्या हम लपेट सकते हैं, जो अपने घर के जो तार होते हैं कॉपर के, क्या उसके प्लास्टिक के पीवीसी कवर हटा के उसको भी लपेट दे? नहीं, ऐसे तार जिसपे लेमिनेशन हो वही वाइंडिंग के लिए यूज होता है। जो वाइंडिंग होते हैं उस पर लेमिनेशन होते हैं बहुत पतले से, जो आपको दिखाई नहीं देता, बट उस कॉपर पे लेमिनेशन होता है, उसी को इसको लपेटते हैं लोहे के कोर पे। किस पे? लोहे के कोर पे। अगर आप इस पे सप्लाई दोगे तो करंट के सप्लाई होने से यहाँ पे फील्ड प्रोड्यूस होता है। देखिए करंट के सप्लाई होने से क्या होता है, यहाँ पर फील्ड प्रोड्यूस होता है। ये फील्ड प्रोड्यूस हो गया, और यहाँ फील्ड इसलिए प्रोड्यूस हुआ क्योंकि यहाँ एक जगह एन पोल बन जाता है और दूसरे जगह एस पोल। और इसी कारण से क्या होता है, देखिएगा कि जैसे करंट मान लो ऐसे गया, करंट क्या हुआ ऐसे, यहाँ लॉ है, ये सब लॉ है कि जिस तरीके से करंट अगर इस तरीके जा रहा है तो फ्लक्स इधर से ही क्यों बहेगा, इसके लिए लॉ है। हम इस सब के बारे में चर्चा करेंगे, मैक्सवेल का लॉ है, कुछ इंपॉर्टेंट, अ, टर्मिनोलॉजी है, तो उस सब भी चर्चा होगी, है ना। जैसे फेराडेज के बहुत सारे लॉ है, उन सब लॉ की चर्चा होगी। लेकिन एक चीज समझिए फिलहाल कि जब आपको फ्लक्स उत्पन्न की चर्चा करनी हो तो यानी करंट सप्लाई देंगे तो वहां पे पोल का निर्माण होता है, और इन्हीं पोल के कारण क्या हुआ, ऑब्वियसली कहीं चुंबक बन गया तो फ्लक्स एन टू एस जाएगा, है कि नहीं। तो क्या होगा, फ्लक्स आपका जाने लगेगा। अब ये फ्लक्स सिर्फ ऊपर से ही नहीं जाएगा, नीचे से भी जाएगा। अब ये कॉम्प्लेक्स ना बन जाए, देखने में आपको खराब ना लगे, और क्लियर होने के लिए आपको एक ही लाइन दिखा देते हैं, है कि नहीं। लेकिन कई बार ये भी पूछता है ये सब, हालांकि पहले भी बता रखा हूं कि चुंबक जो है बाहरी सतह पर, यानी हवा के आवरण में हमेशा कैसे फ्लक्स करता है, फ्लो करता है, एन से एस की ओर, हवा में एन से एस की ओर। लेकिन इनसाइड कोर के अंदर हमेशा कैसे फ्लो करता है, एस से एन की ओर। कैसे? एस से एन की ओर। ये बेसिक बातें हैं, ठीक है।
अब आइए समझिए, तो यहाँ पे चुंबक हुआ तो इलेक्ट्रिकल सप्लाई से देने से जिस भी चुंबक का निर्माण होता है उसी को इलेक्ट्रिकल मैग्नेट, electromagnet कहा जाता है। यानी विद्युत धारा के प्रवाह से, विद्युत धारा के प्रवाह से, प्रवाह से जो अस्थायी चुंबक, अस्थायी चुंबक का निर्माण होता है, होता है उसे ही, उसे ही electromagnet या विद्युत चुंबक कहा जाता है, विद्युत चुंबक कहा जाता है, कहा जाता है। क्लियर है? चलिए, अस्थाई क्यों लिया? जो चुंबक बनता है या जो अस्थाई चुंबक बनता है या चुंबक बनता है, जो चुंबक बनता है या अस्थाई चुंबक ही बनेगा इलेक्ट्रिकल सप्लाई देने से। इसका मतलब है जब तक सप्लाई देंगे पोल बनेगा, सप्लाई नहीं देंगे पोल नहीं बनेगा। मान लो कहीं पर आपको electromagnet देना है, जैसे मोटर वगैरह में मोस्टली electromagnet ही होता है, जब तक सप्लाई रहा तो आपका वो चुंबक बना रहा, तब तक वो क्या करेगा, आपका काम करेगा। जब सप्लाई खत्म तो मैग्नेट का भी खत्म। लेकिन रेजिडुअल फ्लक्स वहां पे होता है, वो सब की चर्चा आगे होगी जब मशीन पढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल क्लियर है। तो इलेक्ट्रिकल आप कहोगे कि सर इलेक्ट्रिकल सप्लाई देने से फ्लक्स तो बन गया और ये मैग्नेट तो बन गया, हमेशा लोहा क्यों देते हो? ये अंदर में लोहा दिया है ना, ये क्या है लोहा, लेकिन क्या बिना लोहे का भी चुंबक बन जाएगा? बिल्कुल, अगर कहीं भी सिर्फ वाइंडिंग के में सप्लाई देंगे तब भी ये चुंबक का गुण रखेगा। देखिए सब बारीकी से समझाएंगे। अगर ये हवा में भी आप लपेट दोगे ना कॉइल को, तब भी ये एन पोल और एस पोल का निर्माण करेगा, हवा में ही कर लेगा। लेकिन तो फिर क्या है, जब सब यहां भी फ्लक्स उत्पन्न हो गया और यहां भी फ्लक्स उत्पन्न हो गया, तो इस दोनों में फर्क क्या है? यहाँ पे लोहा क्यों देते हैं, यहाँ पे लोहा क्यों नहीं दिया, है ना। तो आइए हम बात करते हैं। तो हवा में भी फ्लक्स का प्रोडक्शन होगा और ये तब भी चुंबकीय गुण रखेगा, अंदर से ऐसे जाएगा, बाहर से ऐसे जाएगा। तो आप कहोगे दोनों में फर्क क्या है, अभी चर्चा करते हैं, ठीक है ना। तब भी फ्लक्स प्रोड्यूस होगा, इसमें भी करंट अगर सप्लाई देंगे तो फ्लक्स प्रोड्यूस होगा। क्यों हमेशा लोहे पे ही हम वाइंडिंग को दिखाते हैं, इसका एक रीजन है। देखिए, जब कोई फ्लक्स किसी माध्यम से गुजरता है ना, तो उसमें फ्लक्स मजबूत होता है।
जब कोई फ्लक्स किसी माध्यम से गुजरता है तो उससे क्या होता है, फ्लक्स मजबूत होता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आपका फ्लक्स मिलेगा। जबकि यहाँ पे पूरे पाथ में कहीं लोहा नहीं है, पूरा हवा ही है, तो हवा का रिलक्टेंस, देखिए चुंबकीय में हम जो ज़्यादा विरोध करता है उसको रिलक्टेंस वर्ड यूज करते हैं, जबकि इलेक्ट्रिकल में रेजिस्टेंस वर्ड यूज करते हैं। जैसे इलेक्ट्रिकल करंट का विरोध कौन करता है कंडक्टर में, रेजिस्टेंस। ऐसे ही मैग्नेटिक फ्लक्स का विरोध कौन करता है, रिलक्टेंस। तो हवा का रिलक्टेंस हमेशा क्या होता है, ज्यादा होता है। यहाँ पे समझिए, अब बेसिक बात है, यहाँ पर रिलक्टेंस हवा है तो इसका रिलक्टेंस ज्यादा, मतलब चुंबक को प्रतिरोध करने की जो क्षमता होती है वो रिलक्टेंस में ज्यादा होती है। यहाँ हवा है, इसका भी रिलक्टेंस ज्यादा, यहाँ भी हवा ही है, इसका भी रिलक्टेंस ज्यादा। यहाँ रिलक्टेंस पहले हमने वर्ड यूज किया है रिलक्टेंस, है ना, इसके बारे में पहले पढ़ा भी दिया हूं। तो रिलक्टेंस है, देखिए, तो रिलक्टेंस यहां भी ज्यादा, यहां भी ज्यादा, हर जगह फ्लक्स को बहने के लिए कोई माध्यम चाहिए। जैसे करंट को बहने के लिए कंडक्टर हो तो बढ़िया है, लेकिन रास्ता में कोई रेजिस्टेंस मिल गया तो अवरोध हो जाता है। सिमिलरली अगर फ्लक्स को अच्छे से बहना है तो लोहा अगर पूरा मिल जाए तो बहुत अच्छा है, फ्लक्स बहुत अच्छे से बहेगा, लेकिन हवा मिल जाए रास्ते में तो फ्लक्स कमजोर हो जाएगा। इसीलिए ट्रांसफार्मर में वाइंडिंग देते हैं, लेकिन किस पे, लोहा पे, ताकि अच्छे से पूरा फ्लक्स गुजर के आए, है कि नहीं। आगे चर्चा होगी उन सब बातों की। अब यहाँ पे समझिए, तो हम लोहे का इस्तेमाल करके फ्लक्स को मजबूत करते हैं। तो यहाँ पे रिलक्टेंस क्या है, यहाँ भी ज्यादा है, रिलक्टेंस को आरएल से इंडिकेट, लेकिन आरएल से इंडिकेट करते हैं रिलक्टेंस को, तो यहाँ रिलक्टेंस ज्यादा है, लेकिन जहां पे लोहा है वहां पे रिलक्टेंस क्या हो जाएगा, कम कम, तो यहाँ फ्लक्स मजबूत होता है, और जहां हवा में फ्लक्स क्या होता है, कमजोर। तो यहाँ पे लिख लिख देता हूं, लोहे के तुलना में, लोहे के तुलना में हवा का फ्लक्स, हवा का फ्लक्स फ्लक्स कमजोर होता है, क्योंकि हवा का रिलक्टेंस, हिंदी में भी रिलक्टेंस ही लिखते हैं, यानी आरएल ज्यादा होता है।
मैग्नेटिक सर्किट में, मैग्नेटिक सर्किट में यहाँ पे समझिए, इलेक्ट्रिक सर्किट में ऐसा लिख देता हूँ, विद्युतीय परिपथ में, विद्युत परिपथ यानी इलेक्ट्रिकल सर्किट, इलेक्ट्रिकल सर्किट में जिस प्रकार प्रतिरोध धारा का विरोध करता है, उसी प्रकार मैग्नेटिक सर्किट में यानी चुंबकीय परिपथ में, मैग्नेटिक सर्किट में यानी चुंबकीय परिपथ है ना, में रिलक्टेंस, हिंदी में भी लिखोगे तो रिलक्टेंस लिखोगे, रिलक्टेंस है ना। उसी प्रकार मैग्नेटिक सर्किट में रिलक्टेंस फ्लक्स का, ऐसे लिख देता हूं, फ्लक्स का विरोध करता है, विरोध करता है, ठीक है ना, विरोध ठीक से लिख देता हूं, करता है, ठीक है। इसीलिए तो हमेशा जब भी हम मैग्नेटिक सर्किट बनाते हैं या लोहा चुंबक बनाते हैं इलेक्ट्रिकल सप्लाई देके, तो लोहा पर वाइंडिंग देते हैं ताकि फ्लक्स मजबूत हो, अच्छा फ्लक्स हो, स्ट्रॉन्ग फ्लक्स हो, है ना। अब फॉर्मूला से भी एक बताए होंगे पहले, जिस तरीके से करंट के लिए क्या होता है ईएमएफ वोल्टेज यानी वोल्टेज बटा रेजिस्टेंस, उसी तरीके से विद्युतीय फ्लक्स को में होता है क्या होता है एमएमएफ बटा रिलक्टेंस। तो देखिए रेजिस्टेंस ज्यादा होने से करंट घटने लगता है इलेक्ट्रिकल सर्किट में, लेकिन मैग्नेटिक सर्किट में रिलक्टेंस अगर ज्यादा होगा तो फ्लक्स घटने लगेगा। फिर से ध्यान समझिए, इलेक्ट्रिकल सर्किट में रेजिस्टेंस परिपथ में ज्यादा होगा तो करंट बेचारा घटने लगता है, है कि नहीं, अगर वोल्टेज फिक्स हो जाए। सिमिलरली मैग्नेटिक सर्किट में अगर रिलक्टेंस परिपथ का बढ़ता है, मतलब हवा ज्यादा हो, लोहा ना हो रास्ते में, तो रिलक्टेंस बढ़ जाएगा, रिलक्टेंस बढ़ेगा तो फ्लक्स बेचारा क्या होता है, कमजोर हो जाता है। ये क्या है, इलेक्ट्रिकल सर्किट यानी विद्युत परिपथ में ऐसा होता है, यह चुंबकीय परिपथ।
क्लियर है? तो इससे भी समझ पाओगे। तो इसीलिए मैग्नेट तो इससे भी बन जाएगा, लेकिन मैग्नेट को अच्छा बनाना है, स्ट्रांग बनाना है तो आपको कोर रखना पड़ता है। जैसे कि किसी चीज को बहने के लिए एक परिपथ की जरूरत होती है इलेक्ट्रिकल सर्किट में, है ना। यहां तक क्लियर होना चाहिए। किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बताइए। वेट, अब अच्छा चीज समझेंगे। अभी तक तो करंट की बात हुई तो आपको चुंबक मिल गया, और हमने बोला कि कैसे फ्लक्स इधर बनेगा उधर बनेगा, डायरेक्शन क्या होता है, ये सब लॉ सिखाएंगे, उससे आपको पता चलेगा। लेकिन अब ये जो करंट है, डीसी होगा तो क्या होगा, एसी होगा तो क्या होगा, क्योंकि करंट का नेचर भी अलग अलग, डीसी में कुछ और एसी में कुछ और, तो उसकी भी चर्चा बहुत जरूरी है, नहीं तो बच्चा कंफ्यूज रहता है। ये चीज क्लियर है ना, रहने देते हैं, कहीं आप लोग को याद ना हो तो काम आ जाएगा। अब दो चीज बातों की चर्चा करेंगे। दो बात क्या, दो बात क्या, आइए दो बात कि ऐसा भी तो हो सकता है जो आप चुंबक बना रहे हो वहां एक बार एसी सप्लाई हो और एक बार जो चुंबक बना रहे हो कभी वहां किसी ने डीसी सप्लाई दे दिया हो, करंट डीसी का, एक तो एसी का करंट और एक डीसी का करंट। अब कहोगे दोनों में अंतर क्या है? एसी करंट मतलब जो साइनोसॉइडल करंट आपको मिलता है, करंट और वोल्टेज, मान लो करंट की बात कर रहे हैं टाइम के रिस्पेक्ट में। डीसी करंट मतलब ऐसा करंट आईडीसी, ऐसा करंट होगा, ठीक है ना। तो डीसी में क्या, एसी में क्या? देखिए डीसी में डायरेक्शन ऑफ करंट हमेशा फिक्स होता है, ये सब बेसिक जानकारी है। एसी में करंट का डायरेक्शन चेंज होता रहता है, कभी इधर से कभी इधर से, है ना। अब समझिए, एसी अगर लगा होगा, बात को समझिएगा बारीकी से, अगर इसमें एसी लगा होगा और अगर इसमें डीसी बैटरी लगा होगा, बात को समझिए, हालांकि डायरेक्ट तो सर्किट में नहीं लगाएंगे, रेजिस्टेंस लगा होना चाहिए, नहीं तो शॉर्ट करेगा, है ना। लेकिन फिलहाल अभी कॉन्सेप्ट को अपना मैग्नेट का बनाना है, इसलिए आई ए सी बनाएंगे तो करंट कभी इधर से और फिर कभी करंट इधर से, दोनों डायरेक्शन से जाएगा, क्योंकि पॉजिटिव हाफ रहेगा तो करंट इधर से जाएगा, नेगेटिव हाफ रहेगा तो करंट इधर से जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है, देखिए, हालांकि आगे लॉ पढ़ेंगे तो आपको डायरेक्शन का पता चलेगा, फिर भी समझिए, जब तक करंट पॉजिटिव डायरेक्शन में, यानी करंट ऐसे ऐसे जा रहा है, ऐसे ऐसे जा रहा है, ऐसे ऐसे जा रहा है, तो जब करंट ऐसे जाएगा तो कर्ल रूल या थंब रूल के अकॉर्डिंग पोल एन पोल इधर बनेगा, एस पोल इधर बनेगा। ध्यान से समझिएगा, ये सब बहुत कॉन्सेप्ट की चीज़ें हैं, सब कोई आपको बताएगा नहीं ये सब चीज़। हालांकि बोल देगा करंट सप्लाई से पोल बनता है, लेकिन एसी भी करंट तो होता है, डीसी भी करंट तो होता है, है ना। तो चलिए इससे पोल बन गया, आपको ये ठीक है सर, एक बार प्लस सप्लाई दिए, प्लस पॉजिटिव गया होगा तो इधर पोल बना, कभी इधर पोल बना। लेकिन ये कब बना, ये एन और ये एस कब बना, जब आपका पॉजिटिव साइन है, यानी करंट इधर से गया, ठीक है ना। जब करंट इधर से गया तो इस पे मुझे फोकस थोड़ा करने की जरूरत है। चलो मैं आपको वो कर देता हूँ, ब्लैक वाले को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, थोड़ा बड़ा कर देते हैं। आइए, क्या मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ समझिएगा, समझिएगा, वेट, यहाँ समझना है। देखिए जब आपका डायरेक्शन ऑफ करंट, वो ये भी नीचे आ गया, इसको भी नीचे कर लेते हैं फिर। आइए, जब आपका डायरेक्शन ऑफ करंट इधर से रहेगा, यानी प्लस में रहेगा, तो यानी यहां से यहां तक प्लस जाएगा 180 डिग्री तक, तो इधर से करंट गया, कभी ज्यादा करंट जाते हुए फिर धीरे धीरे कब जीरो पे करंट हो गया होगा। तो जब इधर से गया तो एन पोल इधर से बना तो एस पोल इधर बना, है कि नहीं। यानी इस कंडीशन में फ्लक्स का डायरेक्शन कैसा रहा होगा, इधर से इधर गया होगा करंट, क्या फ्लक्स का डायरेक्शन, फ्लक्स क्या इधर डायरेक्शन क्या होगा, क्लियर है, पॉजिटिव में, पॉजिटिव, क्लियर है, पॉजिटिव क्या एसी के प्लस हाफ में। लेकिन जब नेगेटिव हाफ होता है, इसका मतलब करंट आपका इस डायरेक्शन में जब गया होगा, क्लियर, करंट जब उस डायरेक्शन में गया होगा तब क्या हो गया, देखिए जब ये करंट, ये वाइंडिंग कैसे ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, ऐसे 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 ऐसे, जब करंट का डायरेक्शन आप चेंज कर दोगे उसी वाइंडिंग में, तो आपका जो पोल है, अब जो पोल बनेगा जहां से ये गया, तो जब जहां इधर से दिए थे तो एन इधर बना था, तो इधर से गया तो एन इधर बनने लगेगा, ये लो, और एस कहाँ बनेगा, यहाँ।
कब? इसके क्रॉस करने के बाद। तो जब इधर से करंट जाने लगेगा, इधर से करंट जाने लगेगा, ऐसे कंडीशन में अब एन पोल इधर बना, एस पोल इधर बना, तो इसके कारण जो है फ्लक्स अब इस डायरेक्शन में जाएगा। ये लो, अब बात को सुनिए थोड़ा सा। बना तो मैग्नेट, चाहे करंट इधर से जाए या करंट इधर से जाए, दोनों ही कंडीशन में बन तो रहे फ्लक्स। आपका मैग्नेट तो बनाना था, मैग्नेट तो बन गया, लेकिन हमेशा ध्यान रखिएगा जब एसी दे के मैग्नेट बनाते हैं, एसी दे के चुंबक बनाते हैं, तो एसी का करंट अल्टरनेटिंग होता है, तो एसी का फ्लक्स भी किस नेचर का होता है? अल्टरनेटिंग नेचर का होता है। यानी फ्लक्स कभी इधर से, कभी इधर से, कभी इधर से, कभी इधर से। तो यहाँ पे समझने वाली बात है जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, फ्लक्स भी अल्टरनेटिंग होता है, फ्लक्स भी अल्टरनेटिंग होता है, अल्टरनेटिंग उत्पन्न होता है। इसका मतलब क्या है, जिस तरीके से करंट इधर से इधर से कभी जा रहा है, तो यहां पर करंट कभी, ये देखिए ना, समझ रहे हैं ना आप, कभी चुंबक एन इधर बना कभी एस बना, तो दूसरे हाफ में कभी एन इधर बना कभी एस बना, तो फ्लक्स कभी इधर से कभी इधर से कभी इधर से कभी इधर से, फ्लक्स कभी, आपको मैग्नेट बनाना था मैग्नेट बन गया, डीसी भी सप्लाई देंगे तब भी चुंबक बनेगा, एसी भी सप्लाई देंगे, लेकिन अल्टरनेटिंग नेचर का फ्लक्स उत्पन्न होता है। अब इससे क्या होता है, अल्टरनेटिंग फ्लक्स उत्पन्न होता है, ये जानकारी देंगे, लेकिन पहले डीसी की सप्लाई के बारे में भी जानिए। अब यहां तक तो समझ गए, यहां अल्टरनेटिंग फ्लक्स उत्पन्न हुआ। क्या अल्टरनेटिंग? ये फ्लक्स किसके कारण उत्पन्न हुआ? फाई नेगेटिव करंट के कारण, और ये फाई पॉजिटिव करंट के कारण। जब आपका डीसी सप्लाई होता है तो ऑब्वियसली डायरेक्शन ऑफ करंट हमेशा क्या होगा? फिक्स। हमेशा करंट का डायरेक्शन यही रहेगा, आईडीसी, फिक्स करंट, चार एम्पियर हो, पांच एम्पियर, दस एम्पियर हो, ये फिक्स रहता है टाइम के रिस्पेक्ट में। आईडीसी ये फिक्स है टाइम के रिस्पेक्ट में, हमेशा क्या आईडीसी करंट क्या होगा? फिक्स। अभी लगा दे दस घंटे बाद तक देखें तो करंट का मैग्नीट्यूड और टाइम के रिस्पेक्ट में भी फिक्स रहता है। इसका मतलब डायरेक्शन ऑफ करंट हमेशा फिक्स। अब चलिए, डायरेक्शन ऑफ करंट हमेशा फिक्स तो पोल भी हमेशा फिक्स, एन पोल यहां बन जाएगा, एस पोल यहां बनेगा, क्लियर? पोल भी हमेशा फिक्स। सर अगर पोल हमेशा फिक्स तो डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स हमेशा फिक्स, पोल हमेशा फिक्स तो डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स हमेशा फिक्स, डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स हमेशा फिक्स, ऑलवेज पॉजिटिव, नेगेटिव का तो कोई रोल ही नहीं है यहाँ पे। तो तब भी चुंबक बन गया। देखिए सप्लाई दिया आपने, एन पोल यहां भी बना, ये तब भी बना, तो मैग्नेट अभी भी है, डीसी के केस में भी मैग्नेट बन गया और एसी के केस में भी चुंबक बन गया।
पर अंतर क्या है? बहुत का अंतर है, है ना। क्या अंतर है? तो कभी electromagnet तो हम बनाते हैं, बहुत जगह आप मशीन पढ़ोगे तो बहुत जगह electromagnet बनाते हैं, तो कहीं डीसी सप्लाई देते हैं पोल में और कहीं एसी देते हैं। तो जहां पर अल्टरनेटिंग फ्लक्स चाहिए वहां उस फ्लक्स में वाइंडिंग में एसी अप्लाई करते हैं, और जहां पर आपको डीसी फ्लक्स चाहिए होता है, वह मतलब फिक्स डायरेक्शन का फ्लक्स चाहिए होता है, वहां पर डीसी सप्लाई देते हैं। तो कहीं कहीं इनकी चर्चा होगी। तो ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको नीड होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए। अब यहाँ तक ये बात है कि एसी से क्या होता है और डीसी से क्या होता है, ठीक है। अब बात आएगी और कॉन्सेप्ट पे। दोनों से बन गए पोल, यहां पे एक कॉन्सेप्ट फिर आ जाएगा स्वतः प्रेरण मतलब सेल्फ इंडक्टेंस और अन्योन्य प्रेरण मतलब म्यूचुअल इंडक्टेंस। और म्यूचुअल इंडक्टेंस के कारण उत्पन्न विद्युत वाहक बल और स्वतः इंडक्टेंस के कारण या स्वतः प्रेरण के कारण जो होता है वो उसका विद्युत वाहक बल, उसकी चर्चा होगी। अब समझिए, यहाँ पे फेराडे लॉ काम करेगा, फेराडे लॉ आगे पढ़ेंगे। तो ये दो अंतर आगे आपको पता चल गया ना ये चीजें। अब समझिए आगे हम हालांकि पढ़, अब लॉ पढ़ने के बाद फिर इस पे चर्चा करेंगे। देखिए अगर कोई फ्लक्स, ये फ्लक्स निकल गया और ये खुद के ही कंडक्टर को कट कर रहा है ना, खुद के ही, ये फ्लक्स तो निकला और खुद के ही कंडक्टर को कट कर रहा है, है कि नहीं, लेकिन खुद के ही कंडक्टर को कट कर रहा है, लेकिन हमेशा डायरेक्शन अगर फ्लक्स का फिक्स हो तो इंड्यूस्ड वोल्टेज इस डीसी के केस में यहाँ पे हो जाएगा जीरो, वोल्टेज उत्पन्न हो जाता है जीरो। क्यों? क्योंकि फेराडे के अकॉर्डिंग जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो होता है N D phi by D T, N D phi by D T, Faraday का रूल है, आगे हम पढ़ाएंगे आपको। ओके, अब कहता है N D phi by D T, और यहाँ पे लेंज लॉ के कारण माइनस भी लगा देते हैं, minus N D phi by D T. ठीक है, टर्न तो है, मान लो दस टर्न है, बीस टर्न है, जो भी टर्नों की संख्या है, ठीक है। कह रहा है कि फ्लक्स अगर टाइम के रिस्पेक्ट में लगातार चेंज करे, क्या करे, ये D phi by D T क्या है, इसका मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में अगर फ्लक्स लगातार चेंज करे तभी वोल्टेज उत्पन्न होगा, ये फेराडे साहब का कहना है। अगर ऐसा ना हो, टाइम के रिस्पेक्ट में फ्लक्स कांस्टेंट हो, तो वोल्टेज क्या हो जाएगा, डी फाइव डी टी का मान डिफरेंशिएशन हमेशा क्या होता है, जीरो।
क्लियर? तो यहां पर डायरेक्शन ऑफ करंट फिक्स होने के कारण डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स फिक्स है, और वही फिक्स फ्लक्स हमेशा अपने कंडक्टर को कट करता है। तो इस केस में वोल्टेज उत्पन्न जो होता है वो क्या होता है, जीरो। तो डीसी अप्लाई अगर किसी कॉइल में करते हैं तो उसके कारण उस कॉइल में उत्पन्न वोल्टेज हमेशा क्या होता है, जीरो, क्योंकि वह स्वतः प्रेरण भी तो हो, लेकिन रेट चेंज ऑफ फ्लक्स नहीं होता। टाइम के रिस्पेक्ट में फ्लक्स उस कंडक्टर को नहीं कट करता, वो हमेशा एक ही डायरेक्शन में है, फ्लक्स जितना हो गया वो बेचारा फिक्स रहेगा, इस डायरेक्शन में फिक्स रहेगा। क्लियर, शांत, इनर्ट है, कोई दिक्कत नहीं। तो वोल्टेज डीसी केस में उत्पन्न वोल्टेज क्या होता है, जीरो। ये ज्यादा गहराई से चीजों को समझेंगे ना तो आपको अंतर लगेगा, वरना तो बोलेंगे कॉइल में सप्लाई दीजिए चुंबक उत्पन्न हो गया, यहीं तक कहानी खत्म। लेकिन है एक से एक चीज है ना, जितनी आपकी नीड होगी हम वहां तक आपको बता देते हैं, कल होके कहीं उलझो ना, है ना। अब देखिए यहाँ क्या हो रहा है, जब करंट लगातार चेंज कर रहा है तो इसके कारण क्या फ्लक्स का डायरेक्शन भी लगातार चेंज हो रहा है। जब कोई चुंबकीय फ्लक्स यानी फ्लक्स खुद के कंडक्टर को लगातार कट करता हो, अब देखिए कभी फ्लक्स इधर से कट किया, कभी इधर से कट किया, उसमें भी करंट का मैग्नीट्यूड कम ज्यादा हो रहा है, कभी करंट यहाँ कभी करंट यहाँ, देखिए करंट का मैग्नीट्यूड लगातार कभी जीरो हो गया, कभी इतना कभी इतना कभी इतना, फिर कभी कम कभी कम और कभी जीरो। तो करंट का मैग्नीट्यूड टाइम के रिस्पेक्ट में लगातार चेंज हो रहा है ना। ये देखिए आप लोग को हो सकता है कलर ना दिखे, कभी यहाँ कभी यहाँ कभी यहाँ कभी यहाँ का मैक्सिमम करंट, फिर कभी यहाँ कभी यहाँ कभी कभी, फिर करंट जीरो, फिर करंट नेगेटिव में। तो करंट समय के अनुसार वैल्यू का क्या कर रहा है, बदल रहा है। तो उसके कारण जितना, चूंकि हम जानते हैं कि करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फ्लक्स, है ना, करंट जितना बढ़ेगा फ्लक्स उतना बढ़ेगा, करंट जितना घटेगा फ्लक्स उतना घटेगा। अब देखो यहाँ पे करंट मान लो एक दो जीरो से बढ़ा, एक दो तीन चार पाँच सात दस बीस एम्पियर, फिर घटते घटते जीरो एम्पियर हो जाता है। तो करंट जैसे जैसे बढ़ेगा तो फ्लक्स का लाइन भी बढ़ता चला जाएगा, ये देखो बहुत फ्लक्स हो जाएगा। और फिर जैसे जैसे करंट का वैल्यू घटेगा तो फ्लक्स का लाइन भी धीरे धीरे क्या हो जाएगा, घटता चला जाएगा, घटता चला जाएगा, घटता चला जाएगा। फिर नेगेटिव डायरेक्शन में करंट का वैल्यू बढ़ेगा तो फ्लक्स, जो फ्लक्स इधर से जा रहा था फ्लक्स अब इधर से चलने लगेगा, तो मैंने उल्टा हो जाएगा उसका। तो इस तरीके से क्या होता है, फ्लक्स कभी कम कभी ज्यादा, किसको कट कर रहा है, अपने ही कंडक्टर को। तो ऐसे कंडीशन में होता है स्वतः इंडक्शन, सेल्फ इंडक्टेंस, और यहाँ पे वोल्टेज उत्पन्न जीरो जो होता है ये अब जीरो नहीं होगा, यहाँ N D phi by D T voltage उत्पन्न हो जाता है। अभी देखो ये फ्लक्स बदल रहा है टाइम के रिस्पेक्ट में, शायद क्लियर ना दिखे, फिर से यहाँ पे क्लियर के साथ बना देता हूँ इमेज। यहाँ पे यहाँ से वोल्टेज उत्पन्न होगा वो माइनस एन, एन है टर्नों की संख्या, इंटू डी फाई, ये जो फ्लक्स है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम।
टाइम के रिस्पेक्ट में ये वोल्टेज उत्पन्न होता है। कहां पर? इस कॉइल पर। तो जब एसी सप्लाई होता है किसी कॉइल पर तो उस कॉइल पर वोल्टेज उत्पन्न होता है, जिसको बोलते हैं सेल्फ इंडक्टेंस। और सेल्फ इंडक्टेंस के कारण यहां पर हो जाते हैं सेल्फ इंडक्टिव वोल्टेज। ठीक है, तो इसी में बोलते हैं इंड्यूस्ड वोल्टेज। वोल्टेज क्या हुआ? सप्लाई दिए, यहाँ पर कॉइल में फील्ड बनाया, मैग्नेट बनाया और यहाँ पे वोल्टेज उत्पन्न कर लिया, है कि नहीं। और ये लॉ है, इस लॉ को भी बताएंगे, ई बराबर N D phi by D T, Faraday का सेकेंड लॉ है। कई बार एग्जाम में पूछता है फेराडे का सेकेंड लॉ क्या है, तो ई बराबर N D phi by D T. पहला लॉ क्या है? पहला लॉ खाली थ्योरी है कि अगर कोई फील्ड में कोई कंडक्टर कट करता है तो उसमें उत्पन्न होता है फ्लक्स, सॉरी उत्पन्न होता है वोल्टेज, ये पहला लॉ है। लेकिन कहता है कितना वोल्टेज उत्पन्न होता है, तो एन बराबर ये परिमाण निकालने के लिए N D phi by D T, तो जहां पे परिमाण निकाल देते हैं कितना फ्लक्स विद्युत उत्पन्न हो रहा है ये वैल्यू निकालते हैं, उसको बोलते हैं फेराडे का सेकेंड नियम, है ना, उनकी चर्चा होगी। तो डीसी एसी में फर्क पता चल गया, जब एसी अप्लाई होता है तो सेल्फ इंडक्टेंस, सेल्फ इंड्यूस्ड भी वोल्टेज होता है, इसको इंड्यूस्ड वोल्टेज बोलते हैं। इसमें क्या होता है? इंड्यूस्ड वोल्टेज होता है, इंड्यूस्ड वोल्टेज होता है minus N D phi by D T इसमें होता है, है ना। तो एसी डीसी का फर्क पता चल रहा है ना आप लोगों को। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं हालांकि, लेकिन बहुत ज़्यादा डेप्थ में आपको नहीं पढ़ना, ये जानकारी दे दिया कि एसी डीसी से क्या फ़र्क पड़ता है। चुंबक किसी भी तरीके से बना सकते हो इससे, लेकिन सबका अपना अपना यूज है। कहाँ डीसी सप्लाई देके चुंबक बनाना है, कहाँ एसी देके चुंबक बनाना है, तो अलग अलग यूजेज हैं अलग अलग मशीन में। तो मशीन में कहीं एसी सप्लाई कहाँ देना है, कहाँ डीसी सप्लाई देना है, तो ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको वहाँ पे ऐड होता है और आपको मिलता है। तो उम्मीद है ये जानकारी आपको क्रिस्टल क्लियर हो चुका होगा, सारी बातें आप समझ चुके होंगे। और बाकी पहले रूल को समझेंगे कि मैग्नेट के अंदर और कितने रूल्स हैं, थंब रूल्स क्या होते हैं, कर्ल रूल्स क्या होते हैं, लेंज लॉ क्या होते हैं, फेराडेज की कौन कौन से लॉ हैं, ये सारी जानकारी मिल जाएगी तो आपको मशीन पढ़ने में और आसानी होगी। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.